हलो फ्रेंट्स मैं रतंदीक कुमार आप सभी का स्वागत करता है आज के इस वीडियो में मैं हूँ अपने गाउ के में रोड पे और ये में रोड अभी वाड नमबर 4 में है और मेरा घर वाड नमबर 2 में है वहाँ से मैं पैदल आया हूँ पकडंडी के सहारे और यहां पे अभी में रोड पे खड़ा हूँ कुछ दिर के बाद हम चलेंगे मधेपूरा लेकिन उनसे पहले यहां पे कुछ अची अची चीजे हैं तो आप लोग को मैं दिखा देना चाहता हूँ देखिए इधर बर्सा काफी हुआ है दस दिनों से तो यहां पे काफी पानी लगा हुआ है यहां पे खाई है रोड के यह उत्तर साइड में है और काफी बर्सा हुई है हम लोगों के गाउं में इधर देखिए जहां पे कितना अच्छा तार का ब्रिक्ट है कितना बढ़िया लग रहा है देखने में काफी सुंदर है और इसके अलावा जहां पे देखिए पॉल गिराये गए है यहां पे कोई फ्रेंस था यहां पे आया गया है बिजली के कनेक्शन ही तुड़ों के गाउं में कहीं कहीं पे बिजली कनेक्शन अभी नहीं है उसी के लिए यह पोल खंभा लाया गया है और इसे गारेंगे और बिजली का कार्य आरंव होगा। उसके साथ जैसे ही मैं आगे बढ़ता हूँ तो इधर देखेंगे इस ब्रिक्ष में कितना सुन्दर फल लगा हुआ है इसे हम लोग कठल कहते और आप लोग भी जानते होंगे यह कठल ही है कितना बढ़िया है यह फल अभी इसमें कुछ कच्चे हैं कुछ पके हुए हैं तो जैसा कि अब मैं धीरे धीरे बढ़ रहा हूं पक्सीम के और और यहां पर देखेंगे यहां पर भी पोल रखा हुआ है और यहां पर मेरे गाउं का सरकारी स्कुल है बच्पन में मैं यहां पर पढ़ता था यह देखिए धीरे धीरे मैं अभी सरकारी स्कुल के तरफ ब मेरे गाउं के रोड जो है यहां पर लत्वना रोड में रोड उससे यह पूरव साड़ में है और इधर पसिंग साड़ में है यह सब खाना वना बनाने के लिए तो आगे मैं बढ़ता हूँ और मैं गंता भी अस्थान पे जा रहा हूँ जहां से मुझे गाड़ी लेना है और मध्यपुरा के तरफ जाना है क्योंकि मुझे एक्जामनेशन के लिए जाना है में सकेंड समेस्टर का फर्स्ट इंटर्नल हम लोग का हो रहा है एक्जामनेशन जिसका एक दिन बीच चुका है आज दूसरा दिन है मुझे अमीद है कि आप लोग को यह विलोक्स वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा चलके चलके लाइट कीजिएगा और दोस्तों के साथ स्टेर कीजिएगा देखिए मेरा फ्रेंस मुरारी कुमार आज का हा जारी ले करके माय इस पे अभी बैठूंगा और को सबस्क्राइब कीजिए गाँ मुहीं के अरा जान देखिए अ